सिंपली आपको डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दिखा रहा है आयुष्मान कार्ड डाउनलोड सक्सेसफुली। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। गाइस यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो चुका है। सो हेलो गाइस, स्वागत करता हूँ आपका आज के इस नए वीडियो में। गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप अपने आयुष्मान कार्ड को घर बैठे मोबाइल फ़ोन से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आज आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने आयुष्मान कार्ड को घर बैठे मोबाइल फ़ोन से आधार कार्ड का नंबर डाल के घर बैठे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस मैं स्टेप बाय स्टेप आप सभी को बताने वाला हूँ कि आपको मोबाइल फ़ोन से अपने आयुष्मान कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, नहीं तो आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो गाइस सबसे पहले आ जाते हैं अपने गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हमको down Ayushman card app download कर लेना है। यहाँ पे मेरा आयुष्मान ऐप यहाँ पे इंस्टॉल दिखा रहा है क्योंकि मैंने पहले ही डाउनलोड कर लिया था। गाइस अब आपको आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करके मैं पूरा प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आ जाना है अपने आयुष्मान ऐप को ओपन कर लेता हूँ। आयुष्मान ओपन होने के बाद यहाँ पे आप दिखा रहा है कि अब आयुष्मान कार्ड बनाना हुआ और भी आसान। ये जो है एन एच ए की जो वेबसाइट है। इसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर और यूज़र आईडी दिखा रहा है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक बेनिफिशरी और एक ऑपरेटर। और इन दोनों ऑप्शनों में से यदि आपको अपना खुद ही अपने मोबाइल से आप डाउनलोड कर रहे हैं तो आपको बेनिफिशरी सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर डाल देना है, जो आपने अपना आयुष्मान कार्ड बनवाते समय मोबाइल नंबर दिया था। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक कर लेना है। इसको वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपको एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा, जिसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है। ओ टी पी को यहाँ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे लिखे कैप्चा को यहाँ पे फिल कर देना है। गाइस ओ टी पी और कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग your request दिखा रहा है, आपको थोड़ा देर वेट कर लेना है। गाइस ओ टी पी और कैप्चा फिल करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको सर्च फॉर बेनिफिशरी दिखा रहा है, मतलब आपका जो है आपका नाम और स्टेट यहाँ पे आप सभी को जो भी दिखा रहा है उसको आपको फिल कर देना है। यहाँ पे आपको स्टेट अपना सेलेक्ट कर लेना है। मेरा जैसे उत्तर प्रदेश है तो मैं उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर ले रहा हूँ।
इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको स्कीम सेलेक्ट कर लेना है, आपका किस स्कीम के तहत बना हुआ है, तो इसमें आपको पी एम जे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च बाई क्लिक कर लेना है, मतलब आपको किस आईडी के थ्रू आपको लॉगिन होना है। आधार कार्ड आपको पता है, आधार कार्ड के थ्रू हो सकते हैं। आपको नाम डालना है तो नाम के भी थ्रू हो सकते हैं। आपका जो लोकेशन या तो शहरी या फिर ग्रामीण आपको डाल सकते हैं। अगर आपको P M J J P M J I D आपको मालूम है तो आप ये भी डाल सकते हैं। तो सबसे आसान होता है कि आप आधार कार्ड के थ्रू लॉगिन हो जाएं। आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट मेरा अम्बेडकर नगर है। इसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर सेलेक्ट कर लेना है। आधार नंबर आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। आधार नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक कर लेना है। गाइस सर्च पे क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको आपके सारे फैमिली मेम्बर के यहाँ पे नाम शो हो जाएंगे, मतलब जिसका जिसका बना है यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब आपको जिसका भी डाउनलोड करना है आपको डाउनलोड ऑप्शन पे यहाँ पे जैसे दिखा रहा है डाउनलोड कार्ड, सिंपली आपको डाउनलोड कार्ड पे क्लिक करना है। गाइस इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखा रहा है ऑथेंटिकेशन, यहाँ पे आपको इसके बाद दिखा रहा है ऑथेंटिकेशन। आपको मतलब चारों में से किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। आपके पास जैसे अगर फिंगरप्रिंट वाली मशीन है तो उस पर आप सिलेक्ट करेंगे। आपको फेस का वेरिफिकेशन करना है तो उससे कर सकते हैं। यदि आपका आधार वो ओ टी पी के थ्रू आपको वेरीफाई करना है तो उससे भी कर सकते हैं। तो मैं अपना आधार ओ टी पी के थ्रू वेरीफाई कर ले रहा हूँ। इसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक कर लेना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन को पढ़ लेना है पूरी तरह से। इसको पढ़ने के बाद यहाँ पे आपको इस बॉक्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यह कुछ देर प्रोसेसिंग लेगा। इसके बाद आपको आधार कार्ड की ओटीपी यहाँ पे डाल देनी है। आपके आधार कार्ड पे एक ओटीपी सेंड की गई होगी। गाइस आधार और मोबाइल ओटीपी डालने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देख सकते हैं you have successfully authentication as family member. Guys ये कुछ कुछ देर के लिए लोडिंग ले रहा है। गाइस आधार ओटीपी और मोबाइल ओटीपी को वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आपको आपकी फैमिली मेम्बर की डिटेल यहाँ पे शो हो जाएंगी। आपको जिसका भी डाउनलोड करना है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे मुझे दूसरे वाले का डाउनलोड करना था मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आपको नीचे देखने को मिलेगा कि यहाँ पे आपको डाउनलोड और प्रिंट और शेयर का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दिखा रहा है आयुष्मान कार्ड डाउनलोडेड सक्सेसफुली। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। गाइस यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो चुका है।
गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो चुका है। सो गाइस इस तरह से आप अपने आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको प्रिंट करके आप हार्ड कॉपी भी बनवा सकते हैं। गाइस यदि इस कार्ड में आपको P M J I D देखना तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे P M J I D यहाँ पे दिखा रहा है, आपका ज़िला यहाँ पे शो हो रहा है, आपका नाम, आपका डी ओ बी, आपको यहाँ पे सारी चीज़ें शो हो जाएंगी। आपको अपना जो है आभा नंबर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आभा का मतलब वही है आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। इसमें आप देख सकते हैं कि आभा नंबर यहाँ पे शो हो जाए शो हो रहा है। सो गाइस इस तरह से आप अपने आयुष्मान कार्ड को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस यदि इस वीडियो में आपको कुछ नई जानकारी सीखने को मिली है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।